कितनी टफ है ये ड्यूटी कि ताकि इस तरह चीज़ों को रोका जा सके।
टफ तो बहुत है, जो हुआ है वो तो हो गया, उसको तो कोई टोल नहीं सकता, लेकिन अब अब जो भी ऐसा कुछ ना होने पावे, इसलिए हमको इतना मुस्तैद रहना है कि कोई भी यहाँ पर आकर के इस तरह का बयानबाजी न करे।
अपने
और सभी लोग अपनी ड्यूटी कर रहे हैं अपना घर परिवार छोड़ के, ताकि फिर से कोई
खान फिलहाल अभी आप देख पा रहे हैं जितने भी आपको वर्दीधारी पुलिस यूपी के सजग दिख रहे हैं, इनके रहते अब हमें नहीं लगता कि इस गांव में अब कोई घटना घटने वाली है। कहीं अभी अभी 144 लगी हुई है,
न सिर्फ दोनों परिवार के घर के आसपास बल्कि पूरे गांव में एक पुलिस की तैनाती है और सभी लोग अपनी ड्यूटी कर रहे हैं अपना घर परिवार छोड़ के, ताकि फिर से कोई हाँ फिर से।
खाने नहीं मिल रहे हैं। सोचिए, आठ घंटे की ड्यूटी कर रहे हैं आप, कितना?
हाँ, बारह बारह घंटे बारह घंटे बारह घंटे की ड्यूटी है।
बारह घंटा, और बारह घंटे में बताइए कि आपको खाना कब मिल रहा है।
मिल जाता है खाना, लेबर का आया जाता है।
आज हमें लगा कि UP Police में आ, दिल है, क्या दिल है, इसीलिए शायद हम रिपोर्टिंग कर पा रहे हैं।
जी एकदम यस यस।
अच्छा सर, कि कितना इम्पोर्टेंट हो जाता है उस समय जब इतनी बड़ी कोई घटना घट गई हो और आपने कहा कि अब हमें ये सुनिश्चित करना है कि किसी भी तरह की ऐसी कोई घटना ना हो, बयानबाजी ना हो, ताकि फिर से किसी तरह का विवाद उत्पन्न हो सके। और ऐसे में कई मीडिया आ रहे हैं, कई संगठन आ रहे हैं, कई राजनेता आ रहे हैं, वैसे में कितनी टफ है ये ड्यूटी कि ताकि इस तरह चीज़ों को रोका जा सके।
कितनी कठिनाई होती होगी
देखिए, टफ तो बहुत है, लेकिन चूँकि अब हमारे उच्चाधिकारियों का यही मानना है कि जो हुआ है वो तो हो गया, उसको तो कोई टोल नहीं सकता, लेकिन अब अब जो भी ऐसा कुछ ना होने पावे,
अपने
हम्म,
इसलिए हमको इतना मुस्तैद रहना है कि कोई भी यहाँ पर आकर के इस तरह का बयानबाजी न करे, या फिर क्योंकि चूँकि यहाँ पे धारा 144 भी लागू है, इसलिए यहाँ किसी अन्य उपद्रवी लोगों को आने नहीं देना है।
हम्म, हम्म, जी। अच्छा, को, कुछ जो सामाजिक संगठन हैं जो आसपास आप देखते होंगे, बयान भी देते होंगे या पहले, तो उन लोगों से कैसे डील करते हैं? वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो सामाजिक संगठन है, असली विवाद को उत्पन्न वही लोग करते हैं।
जी करते तो हैं, लेकिन अब उनको यही है कि मैनेज किया जाता है कि भाई इस तरह की कोई भी बात विवाद न करे पावें, क्योंकि अगर कोई भी अगर इस तरह की बात बोलते हैं तो जिससे विवाद पैदा।
तो साहब आप समझाते भी होंगे अपने तरीके से,
जी हम लोगों का काम है उनको समझा करके बस विवाद से दूर करना,
समझ गए तो समझ गए, नहीं तो फिर।
कुछ अपने तरीके से भी समझाते हो, उसमें लिए तो करक है ना।
वो तो अलग चीज़ है। जी जी।
तो आप देख सकते हैं कि पुलिस अपनी ड्यूटी निष्ठा से निभा रही है और कंटिन्यू निभा रही है, और कहीं ना कहीं हम भी सुरक्षित महसूस कर पा रहे हैं, चूँकि ये बहुत ग्रामीण इलाका है, यहाँ से गुजरते समय लगता है कभी खेत ही खेत नज़र आ रही है, लेकिन हाँ, यहाँ आने के बाद हमें भी सुरक्षा महसूस हुई। फ़िलहाल के लिए deswanews में इतना ही। जितने भी आप देख रहे हैं सब तैनात है वर्दी में, और ये देखकर लगा कि UP Police हमेशा सजग रहे और इसी तरीके से अपनी ड्यूटी करे। धन्यवाद।